स्टूडेंट्स, आइए आज क्लास बारह का इंग्लिश का जो है U.P.Board English का तीन सौ सोलह ई जे ई ए सेट को हल करते हैं। इसके पहले हम ई डबल ई उसको हम हल करा चुके हैं। अगर आप नहीं देखें तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको भी आप देख लीजिएगा। कोई भी आपका सेट हो आप बिल्कुल कमेंट करिए, उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी। देखते हैं हम, ये नया पाठ्यक्रम पर आधारित है, पंद्रह मिनट पढ़ने के लिए दिए गए थे आपके। देखिए सभी क्वेश्चन कंपलसरी, सबके सामने उसके नंबर दिए गए हैं, सबके सामने ईच क्वेश्चन के प्रश्न, एक क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ना है, उसका उत्तर देना। अब देखिए पहला सेक्शन रीडिंग से आया, मतलब अनसीन पैसेज आया है, तो सब मैं बताऊंगा, एक तरफ से पूरा बताऊंगा, इसलिए आप ध्यान से पूरे लास्ट तक बने रहें और आप अपना मिला लीजिए कितना सही है। अगर आप ग्यारह में हैं तो आगे के लिए आप जान लीजिए कैसे आपको पेपर आएगा। इसके अलावा आप किसी भी दूसरे क्लास में भी हैं कि कोई तैयारी करना है इंग्लिश के, तो ग्रामर आपके लिए बेनिफिशियल होगा, इसलिए आप इस वीडियो को जरूर देखें। देखिए पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, तो क्वेश्चन पढ़ के उसका आंसर मैं बता रहा हूँ। What religious groups inhabited Afghanistan before the advent of Islam? Advent मतलब था आगमन, अराइवल। एक क्वेश्चन ऐसे पूछा है अराइवल और कमिंग का क्या मतलब, तो पैराग्राफ में आपको एडवेंट मिल जाएगा। तो इस्लाम के आगमन से पहले अफगानिस्तान में कौन से धार्मिक ग्रुप रहता था? इनहेबिटेड माने रहना, निवास करना। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। तो आपको पढ़ेंगे जब ना तो इन धार्मिक ग्रुप्स तो आपको मिल जाएगा। पढ़ेंगे तो यहाँ शुरुआत में आपको मिलेगा, देखिए यहाँ से दिया गया है the old Turkish and other races who inhabited Afghanistan and parts of Central Asia before the advent of, ठीक है, इस्लाम वर लार्जली बुद्धिस्ट। ठीक है, कहना कि, कहना कि इस्लाम के आगमन से पहले सेंट्रल एशिया में, मतलब मध्य भारत में आ, के भागों में लार्जली वर लार्जली बुद्धिस्ट, अधिकांश मात्रा में बुद्धिस्ट लोग रहते थे। तो मिल गया ना आंसर, कौन रहते थे आपको बता देना है बुद्धिस्ट। ठीक है, तो व्हाट रिलीजियस ग्रुप्स की जगह बुद्धिस्ट लिख देना, इनहेबिटेड से पूरा जोड़ दीजिए, आंसर हो जाएगा। लोग यहाँ से भी लिख दिए बुद्धिस्ट लिख दिए हैं तो उनका करेक्ट एकदम हो जाएगा। इस तरह से आपको सिंपली क्या कर देना है, व्हाट रिलीजियस ग्रुप्स की जगह जो है द बुद्धिस्ट लिख देना, बुद्ध धर्म के मानने वाले लोग। ठीक है, उसके बाद इनहेबिटेड अफगानिस्तान से लेकर इस्लाम तक लिख के फुल स्टॉप कर देना है। ठीक है, या बुद्धिस्ट रिलीजियस ग्रुप्स लिख दिए हैं तो भी गलत नहीं माना जाएगा, पूरा लास्ट तक आपको लिखना है कौन सा धार्मिक संस्था, तो बुद्धिस्ट। चलिए अब यहाँ देखिए दिया गया है दूसरा क्वेश्चन जो है, what is mean by the phrase period of epics. Epics का युग, पीरियड माने युग या समय, तो एपिक्स मतलब एपिक लिखने का युग, उसके समय एपिक्स का समय, तो इस, इस फ्रेज के द्वारा आप क्या समझते हैं? तो आपको पैसेज पढ़ेंगे, पैसेज में आया है, देखिए यहाँ आया है, इसका मतलब पूछ लिया है, क्या आया है देखिए इस्लाम के बाद देखिए अर्लियर स्टिल, इससे भी पहले during the periods of epics, epics के समय हिंदूज माने हिंदू धर्म के लोग थे। तो इसी में से आपको क्वेश्चन बनाना है, इसमें से आपको मिलेगा नहीं, ये आपके अंडरस्टैंडिंग को चेक किया जा रहा है, वर्ड पावर को, समझ को, कि मतलब कह रहे हैं कि इस बुद्ध धर्म को मानने वाले थे और इससे भी पहले जो है महाकाव्य के युग के दौरान हिंदू धर्म को मानने वाले थे। तो कहने का मतलब ये है कि एपिक्स का युग, पीरियड ऑफ एपिक्स का मतलब बताना, तो आपको ये बताना कि पीरियड ऑफ एपिक्स का मतलब क्या बता देना कि the period of epics means, When great epics were written in Hindu religion, Hindu धर्म के जो महान एपिक लिखे गए थे लाइक महा, महाभारत एंड रामायण, ये चीज़ है। तो पीरियड ऑफ एपिक्स मतलब आपको बताना कि, अ, period of epics means a period when great epics, ठीक है, were written like, uh, Ramayana, like the Ramayana, ठीक है, एंड महाभारत, आपको ये लिख देना, Ramayana and Mahabharata and the Mahabharata, ये लिखना है, ठीक है। इस तरह से I hope आप समझ गए होंगे। फिर महाकाव्य का युग का मतलब जैसे हिंदू धर्म में जब महा, दो महान महाकाव्य लिखे गए उस समय को महाकाव्य का युग कहा गया था, ठीक है। मतलब आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, आप अपने हिसाब से जैसे भी लिखेंगे, मतलब आप कह सकते हो पीरियड ऑफ एपिक्स मतलब, uh, period of ancient times when epics were written, uh, like the Mahabharata and the Ramayana, ये होगा। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है what, what was Taxila famous for. Taxila मतलब तक्षशिला, तक्षशिला विश्वविद्यालय जो था वो किस लिए फेमस था, तो आपको इसको पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा, अपने मा-, अ, जो है यूनिवर्सिटी के लिए फेमस था। देखिए इसका आंसर बता रहे हैं, टैक्सिला वाज फेमस फॉर, इतना आपको प्रश्न से लिख देना था, उसके बाद आंसर कहाँ से देखना तो बता। हाँ, टैक्सिला वाज फेमस फॉर, उसके बाद आपको बता देना था इट्स ग्रेट, ग्रेट यूनिवर्सिटी, ठीक है, अपने, ठीक, इट्स अपने मन से लगा देना है अपने ग्रेट यूनिवर्सिटी, या डायरेक्ट भी बता सकते ग्रेट यूनिवर्सिटी, महान यूनिवर्सिटी के लिए फेमस था, अपने महान यूनिवर्सिटी के लिए फेमस था। तक्षशिला विश्वविद्यालय था जिसमें बहुत सारे दूर दूर के लोग आते थे पढ़ने के लिए। तो क्या ले, आप इतना भी लिख सकते हैं great university, for its great university, तब भी आपका आंसर बिल्कुल सही माना जाएगा, नहीं तो आप पूरा इसका वाक्य को लिख दिए होंगे तो और भी बेटर ही रहेगा। तो फॉर इट्स ग्रेट यूनिवर्सिटी, उसके बाद जो है which was at the height of its fame 2000 years ago, जो 2000 साल पहले अपनी प्रसिद्धि की चरम सीमा पर था, attracting students from all over India as well as different parts of Central Asia, जो, अ, भारत के जो है अलग-अलग हिस्सों के लोग विद्यार्थियों को आकर्षित करता था। मतलब क्यों आके यहाँ पढ़ें, as well as different parts of Asia, और एशिया के भिन्न भिन्न भागों के लोगों को भी आकर्षित कर रहा था, इसलिए टैक्सिला क्या था, फेमस था। यही आपका इसका मेन आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं। टैक्सिला के बारे में बता देना किस लिए फेमस था, महान यूनिवर्सिटी के लिए, बड़े विद-, विद्यालय के लिए, और लोग को जो विद्यार्थियों को आकर्षित कर रहा था एशिया के भी भिन्न भिन्न भाग के लोगों को, ठीक है, पूरे एशिया के, तो इस सब बस इस तरह से फेमस था। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, व्हाट हैज बीन, क्या रहा है, ठीक है, कॉमन सामान्य to the people of Afghanistan and parts of Central Asia. Afghanistan और सेंट्रल एशिया के भागों में क्या बात कॉमन रही है, डिस्पाइट देयर डिफरेंट रिलीजन्स, उनके अलग-अलग धर्म के बावजूद भी। तो क्या चीज़ रहे हैं, तो आप इसको पहले पैराग्राफ पढ़िए तो समझ में आ जाएगा।
देखिए जो डी वाला क्वेश्चन आपका पूछा है कि मतलब कि क्या कॉमन रहा है अफगानिस्तान के लोगों में और मध्य एशिया के भारत लोगों में, मध्य एशिया के भागों के लोगों में, उनके धर्म के बावजूद भी। तो इसमें देखिए आप यहाँ लास्ट में पढ़ेंगे, यहाँ से आपको इसका आंसर देना था। चेंज ऑफ रिलीजन में डिफरेंस, धर्म के परिवर्तन ने अंतर तो डाला, but could not change entirely the mental backgrounds, लेकिन could not change entirely पूरी तरह से नहीं बदल सका मेंटल बैकग्राउंड्स, मानसिक पृष्ठभूमि को, which the people of those area had developed, जो क्षेत्र के लोगों ने विकसित कर लिया था। ठीक है, कहना कि धर्म के परिवर्तन ने अंतर तो डाला लेकिन उस मानसिक पृष्ठभूमि को पूरी तरह से नहीं बदल सका जो उस क्षेत्र के लोगों में विकसित हो गया था। कि मतलब भारतीय होने की भावना उनमें विकसित हो गई थी, मतलब धर्म एक एकता की भावना विकसित हो गई थी, ये सब बातें हैं आपको। तो चलिए आप इसका आंसर क्या से लिखना है आपको बता दे रहे हैं। आपको ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है प्रश्न से, क्योंकि ये वैसे भी बड़ा आंसर हो जाएगा, आप डायरेक्टली बता दो क्या नहीं बदल सका। तो चेंज ऑफ रिलीजन से पूरा लिखते चले जाओ डेवलप तक पूरा आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद लास्ट में आप थोड़ा सा लिख सकते हो इट हैज़ बीन कॉमन, ठीक है, यही जो है हैज़ बीन कॉमन, सामान्य रहा है, बस बात खत्म। ठीक है, नहीं तो आप इतना भी लिख दियोगे तभी आपको नंबर मिल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगले, अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। Which word in the passage means arrival और कमिंग, ठीक है, किस शब्द का मतलब अराइवल और कमिंग है, तो आप इसको पढ़ते चले जाएंगे तो एडवेंट एक शब्द आया, एडवेंट माने होता है कमिंग, अराइवल, अराइवल और कमिंग, अभी पढ़े थे तो बताए थे। देखिए एडवेंट आपको कहाँ मिल जाएगा, आपको शुरुआत से ही पढ़ेंगे तो तीसरी लाइन में ही मिल जाएगा। तो अराइवल और कमिंग मीन्स एडवेंट, एडवेंट मीन्स आगमन होता है, अराइवल मीन्स आगमन, कमिंग मीन्स आगमन, तो एडवेंट इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन जो आपका दिया गया है, what are meant by monuments and monasteries. Monuments और मोनेस्ट्रीज का क्या मतलब है, इसको आपको आ, हिंदी में नहीं लिखना है, इंग्लिश, इंग्लिश में इसका सिनोनिम्स के तौर पे, मतलब इसका ग्रुप ऑफ वर्ड्स के रूप में लिखना है। ठीक है, ये एक वन वर्ड है, एक शब्द है मोन्यूमेंट्स स्मारक, मोनेस्ट्रीज माने मठ, तो इसका क्या मतलब है, तो चलिए बता दे रहे हैं, इसका आंसर आप नोट कर लीजिए। ठीक है, तो पहली बात तो मोन्यूमेंट्स लिखेंगे, मोन्यूमेंट्स किसको कहते हैं, पहले आप लिख देना मोन्यूमेंट्स, डैश करके लिख देना या मीन्स कह देना, मोन्यूमेंट्स मीन्स। आप लिखिए a building, B U I L D I G, a building, ठीक है, ई टी सी, मेड, एक बिल्डिंग इत्यादि, मेड जो बनी हो, in memory, in memory of some person, किसी व्यक्ति की, ठीक है, और टू कॉमेमोरेट, कॉमेमोरेट माने यादगार के लिए, याद, याद करने, ठीक है, याद करने के लिए, हिस्टोरिकल इवेंट, हिस्टोरिकल इवेंट, ये इसका आंसर होगा। A building it is C made in memory of some person or to commemorate, ठीक है, C O double M E M O R T, historical event, ठीक है, ये इसका मतलब इसका मीनिंग है। नहीं तो आप सिंपली भी कह सकते हैं कि a building made in memory of some person और हिस्टोरिकल इवेंट, ऐसे भी कह सकते हो। किसी व्यक्ति या ऐतिहासिक घटना की स्मृति में बनाई गई कोई इमारत, उसी को हम कहते हैं मोन्यूमेंट्स। तो हिंदी में इसको कहते हैं ऐतिहासिक महत्व की पुरानी इमारतें, ठीक है, एक शब्द में कहते हैं ऐतिहासिक महत्व की पुरानी इमारतें, old buildings of historical importance. आप इस तरह से भी लिखे होंगे तब भी चल जाएगा, ठीक है। मोनेस्ट्रीज, मोनेस्ट्रीज माने होता है मठ होता है। मठ मतलब जैसे बुद्धकालीन जो मठ होता है ना, उसी को मोनेस्ट्रीज कहते हैं, जहाँ बौद्ध धर्म के जो है लग रहते हैं, मंक्स लोग रहते हैं, संन्यासी लोग रहते हैं वहाँ। तो इसका मतलब होता है, अ, ए प्लेस फॉर मंक्स, ठीक है, and priest of the Buddhist days, ऐसा लिख देना मोनेस्ट्रीज मतलब ए प्लेस, प्लेस माने होता है स्थान, या हॉस्टल्स भी लिख सकते हैं, H O S T E L S, ठीक है। तो ए प्लेस या हॉस्टल्स फॉर मंक्स, ठीक है, जहाँ पर मंक्स लोग रहते हैं, भिक्षुक लोग रहते हैं, बौद्ध धर्म के लोग, ठीक है। And priest, P R I E S T S, a place for monks and priests, P R I E S T S, priest माने पुजारी लोग होते हैं, ब्राह्मण लोग होते हैं, ऑफ द बुद्धिस्ट, ठीक है, of the Buddhist days, B U double D I H I S T, Buddhist days. किताब में बुद्धिस्ट का वर्णन भी किया गया ना, तो उसी से रिलेटेड वर्ड है, place for monks and priest of the Buddhist days, ठीक है। बुद्धिस्ट डेज मतलब बुद्ध काल के समय के, बुद्ध के दिनों के समय में जो साधु या ब्राह्मण रहते थे उनके रहने का स्थान, ठीक है। तो प्लेस फॉर, अगर आप सिंपली प्लेस फॉर मंक्स भी कर रहे हैं, मंक्स एंड प्रीस्ट या मंक्स या प्रीस्ट में से एक भी लिख दें तब भी आपका सही हो जाएगा। प्लेस फॉर मंक्स या a place where monks lived, यह भी चल जाएगा। एक ऐसा स्थान जहाँ पर मंक्स रहते हैं उसको मोनेस्ट्रीज कहते हैं, ठीक है, या प्रीस्ट रहते हैं। तो इस तरह से किसी भी तरीके से आप लिखेंगे तो आपका सही आंसर मान लिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम दोनों को बता दिए। अब सिनोनिम्स ऑफ इंटायरली बता दे रहे हैं। इंटायरली माने पूरी तरह से इसका क्या सिनोनिम्स होता है, तो इसमें पैसेज से नहीं बताना कि पैसेज से बताइए इसका क्या मीनिंग, आपको अपने मन से बताना है। तो इंटायरली का मतलब आप कंप्लीटली अगर लिखेंगे तब भी आपका सही हो जाएगा, कंप्लीटली हो जाएगा। अगर टोटली लिखे हैं T O T A double L Y तब भी आपका सही है। एब्सोल्युटली लिखे होंगे A B S O U, absolutely A B S O L U T L Y, तब भी आपका सही हो जाएगा। इस तरह से पूरी तरह से अंग्रेजी का कोई भी आप लिखे होंगे आपका सही हो जाएगा। देखिए सेक्शन बी में आपका जो है निबंध आया है और लेटर आया है। तो निबंध में सौ से डेढ़ सौ वर्ड में आपको लिखना था टेररिज्म माने होता आतंकवाद होता a threat to mankind, a threat to mankind मानव जात के लिए खतरा, आतंकवाद मानव जात के लिए खतरा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध पहले भी बताया गया था।
तो ये बिल्कुल आपको फंसा, आतंकवाद के बारे में आप आराम से लिख सकते हैं। तो I hope आपके ये होंगे, एक्सीलेंट में भी था। आगे देखिए, how to preserve our cultural heritage, अपने सांस्कृतिक धरोहर को कैसे हम प्रिजर्व कर सकते हैं, मतलब बनाए रख सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं। हेरिटेज माना होता है धरोहर या विरासत, कल्चरल मीन्स सांस्कृतिक, अपनी सांस्कृतिक विरासत को या सांस्कृतिक धरोहर कैसे बनाए रख सकते हैं, अपने कल्चर को बनाए रखने रखने के लिए इसमें लिखना था। और how to live a long healthy life, कैसे एक लंबा स्वस्थ जीवन हम कैसे जी सकते हैं, तो इसको भी आप आराम से लिख सकते हो। बाबा रामदेव का योगा देखिए, बहुत बताते हैं कैसे जी सकते हैं आप, योग वगैरह का एग्जाम्पल दे सकते हैं, अपने डाइट को मेंटेन करके योग के द्वारा, ठीक है, और अपनी जीवन शैली को सुधार करके, इस तरह से आप बिल्कुल लिख सकते हो, जिसमें से सेम टू सेम आपको एक्सीलेंट से मिला है पहला, बाकी ये दोनों भी उसी से रिलेटेड हैं। योगा के बारे में भी काफ़ी जगह आपको दिया गया है और सांस्कृतिक विरासत के बारे में भी लिख, तो एक ही लिखना था, तो आप I hope आप कर ले होंगे उसको, नहीं कर पाएंगे तो आप बता सकते हैं, जिसके बारे में वीडियो मिल सकती है आपको। Write letter to the district magistrate of your district, अपने ज़िले के जिलाधिकारी को आपको लेटर लिखना है, हिम और हर, ठीक है, वो लेडीज हैं या जेंट्स हैं, जो भी आपके जिलाधिकारी उनको लिखना है। टू टैकल, टैकल मतलब सुलझाना, ग्रिम माने भयंकर, फ्लड सिचुएशन माने बाढ़ की स्थिति, इन your city, आप सिटी में रह रहे हो तो सिटी बताइए, टाउन बताइए या विलेज, कुछ भी बता दीजिए आप। तो मतलब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को पत्र लिखना, उनसे यह कहना कि आपके क्षेत्र में यानी शहर, कस्बा या गांव जो जहाँ भी रहे, आप बता दीजिए कि इसमें बाढ़ की भयंकर स्थिति आ गई है। फ्लड माने बाढ़, बाढ़ की भयंकर स्थिति आ गई है, उसको टैकल मतलब सुलझाएं, तो मतलब बाढ़ से राहत के लिए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को आपको लिखना है। तो आप इसको आराम से I hope लिख दिए होंगे कि बता दीजिए कि आप अपना एक लोकेलिटी बताइए, इस स्थान पर आ रहा हूँ, यहाँ पर बाढ़ की स्थिति आ गई है, ठीक है, तो उसको जो है स्थिति से राहत दिलवाने का जो है कार्य करें, इसके बारे में लिखना था। चलिए अगला देखते हैं। अगला आपका देखिए लेटर जो आया है इस, इसके अलावा, बाढ़ के अलावा, तो दूसरे के बारे में आर करके दिया था, तो वो दूसरा है write letter to your younger brother, अपने छोटे भाई को एक पत्र लिखो, सिस्टर, भाई या सिस्टर, बहन यानी कि भाई या बहन किसी को भी लिखो, टेलिंग हिम आर हर, उसे बताओ, ठीक है, भाई को लिखे हो तो हिम करो, नहीं तो हर, उसे बताओ the uses and abuses of cell phones, mobile phone के यूजेज माने उपयोग, एब्यूजेज माने दुरुपयोग। तो ये भी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन था, इसको भी हम बताए थे आपको, आप लोगों को जो है पहले से कि मोबाइल फ़ोन पर बिल्कुल आ सकता है, निबंध भी आ सकता है, तो जब निबंध आप तैयार करेंगे तो उसकी उसी से रिलेटेड लेटर भी आप तैयार कर सकते हैं। तो कुछ नहीं करना, इसके बारे में आपको खुद बता सकते हो, अपने भाई को या बहन को बता दीजिए कि इसका कितना दुरुपयोग है, कितना इसका उपयोग है, मतलब इसकी मोबाइल फ़ोन की अच्छाई या बुराई को बताना, दोनों बताना है। पढ़ने लिखने के लिए ये अच्छा है, ठीक है, और इधर उधर की बातें करने के लिए, फालतू वीडियो देखने के लिए व्हाट्सएप, ठीक है, और कॉमेडी वगैरह ये सब अपने समय बर्बाद करने के लिए कर रहे हैं तो बेकार है। तो इस तरह से दोनों पहलुओं पे आपको बताना है, अच्छा भी है बुरा भी है।
तो उसके लेकिन ध्यान ये देना है कि अपना नाम जो है एक्चुअल नेम, वास्तविक नाम अपना नहीं बताना और एड्रेस भी नहीं बताना है, ठीक है। दूसरा एड्रेस बता सकते हो लेकिन अपना एड्रेस, रियल नेम और एड्रेस नहीं बताना था। ये सब आपको पता होगा, आई होप सही किए होंगे। अगला है correct option to answer the following questions, ठीक है। क्योंकि नाम, रोल नंबर, एड्रेस ये सब पहले से बता दिया, अपना नहीं अगर दिया रहता तो डाला जाता, नहीं नहीं। अब इसमें होता क्या है कि ग्रामर पे चलिए देखते हैं। ग्रामर में जो है आपका जो है सेक्शन सी है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन आपको बताना है, ठीक है। Correct option to answer the following. तो पहले पाँच क्वेश्चन जो है आपके दस नंबर के रहते हैं आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में, इसमें फटाफट इसका आंसर हम देख ले रहे हैं। पहला क्वेश्चन कर रहे हैं that which can not be corrected is called. Correct में सुधारना, जिसे सुधारा ना जा सके उसको हम क्या कहते हैं। तो, तो इसमें जिसे सुधारना, जैसे आप एक्सीलेंट पढ़े होंगे तो आपके पढ़ाया भी गया था, इनकॉरिजिबल होता है। इसके पहले मैं अंसाल भी हल कराया हूँ, उसमें भी बताया था। इनकॉरिजिबल माने होता है जिसे ना सुधारा जा सके, ठीक है। तो करेक्ट से कोनो मतलब नहीं है, इनकरेक्टेबल ये सब कंफ्यूज करने के लिए दिए हैं, करेक्ट से रिलेटेड कोई नहीं होगा। कारिज माने होता है करेक्ट करना, सुधारना, ये स्टैंडर्ड लेवल का वर्ड है, इसलिए इनकॉरिजिबल होगा। अगर वही दिया होता दैट कैन बी करेक्टेड, जिसे सुधारा जा सकता, तब इन हटा देते, कॉरिजिबल सही हो जाता। तो आप, लेकिन आपका आंसर जो है नहीं सुधार सकते, फोर्थ वाला। चलिए आगे। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि ये phrase a bone of contention, एक ऐसा फ्रेज शब्द समूह है, बोन ऑफ कंटेंशन माने झगड़े की जड़। तो इसका क्या होगा, तो आप एक्सीलेंट में पढ़े थे काज ऑफ क्वेरल दिया था ना, तो काज का मतलब रीजन भी होता है, कारण होता है, तो रीजन ऑफ क्वेरल हो जाएगा, तीसरा वाला हो जाएगा। बाकी सब कंफ्यूज करने के लिए दिए। बेन का सिनोनिम्स बताना है, सिनोनिम्स बेन में अभिशाप होता है तो कर्स माने भी अभिशाप होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। देखिए आपका जो अगला क्वेश्चन है आपका ऑलवेज स्पीक ए ट्रूथ, हमेशा सत्य बोलो। तो इसमें आपको बताना था गलती क्या है, which word in the sentence has an error. तो आपको पता है स्पीक के साथ ए नहीं लगता है, दा लगता है, ये भी आपको बताया गया था, था पहले ही। टेल के साथ ए लगता है, टेल एल आई, लेकिन स्पीक द ट्रूथ होता है, सत्य बोलने के लिए द लगेगा, झूठ बोलने के लिए टेल के साथ ए लगेगा, स्पीक के साथ द लगता है। तो आपको गलती क्या है, ए नहीं रहेगा, ए की जगह क्या होना चाहिए, द रहेगा, इसलिए ऑप्शन जहाँ ए दिया है वही आपका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि ए गलत है। अगला एंटोनिम्स ऑफ एंशिएंट, एंशिएंट माने प्राचीन, तो विलोम बताना है तो आप मॉडर्न कर दीजिए, डी, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका इनडायरेक्ट करने के लिए दिया है, एनी वन, कोई एक ही करना है, लेकिन फिलहाल हम दोनों बता दें। He said to me I shall help you, उसने मुझसे कहा कि मैं तुम्हारी सहायता करूँगा। तो सीधी सी बात है, ये असर्टिव सेंटेंस है, तो ये सेड टू का क्या हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। सेड टू का टोल्ड कर दिया, ही टोल्ड मी दैट लगा के आई का जो है ही के अनुसार हो जाएगा ही, और विल का हो जाएगा, ही के साथ विल लगता है इसलिए यहाँ शैल का वुड हो जाएगा।
हेल्प। अब एक बात है, अब ध्यान देना, यू का जो है हो जाएगा मी के अनुसार मी, तो हो जाएगा he told me that he would help me. अगला भी देख लेते हैं, he said to me please help me. तो सेड टू का आप यहाँ प्लीज़ के नाते रिक्वेस्टेड में बदल देंगे, रिक्वेस्टेड में प्लीज़ हट जाता है, रिक्वेस्ट आ जाता तो टू लग जाएगा। ये रिक्वेस्टेड मी टू हेल्प, अब मी का जो है ही के अनुसार ऑब्जेक्ट हो जाएगा him, he requested me to help him. चलिए आगे देखते हैं। Combine any one of the following as director, जोड़ना है, कंबाइन से जोड़ो, सिंथेसिस करना है। अब जैसा दिया गया है डायरेक्टर निर्देश दिया गया, he is very fat he can not run fast, वो बहुत मोटा है, वह दौ-, तेज दौड़ नहीं सकता। सिंपल सेंटेंस बनाना तो सिंपल सेंटेंस अगर होता है ना तो वेरी हटा के टी डबल ओ करते हैं, ही इज़ टू फैट हो जाएगा, ही कैन नॉट हटा के टू से जोड़ देंगे, too fat to run fast, क्योंकि पहले में वेरी है दूसरे में कैन नॉट या could not असमर्थता प्रकट होती है, तो two double O plus two से बनाते हैं, he is too fat to run fast, इसका अर्थ भी वही है, वो इतना मोटा है कि दौड़ नहीं सकता। तो अगला है she is rich she is not happy, complex sentence बनाना है, वह अमीर है वह खुश नहीं है, तो इसमें विरोध, विरोध बता रहा है तो आल्दो से बनेगा कॉम्प्लेक्स में, ठीक है, A L T H O U G H, although she is rich comma she is not happy, यद्यप वह अमीर है फिर भी वह खुश नहीं है। लेकिन अगर आप कामा की जगह आप वाई ई टी लिख दिए तब भी सही है, ठीक है, या कॉमा और एट दोनों लिख दिए तब भी सही है। आगे अगला आपको करना change any one of the following as directed, बदलना है किसी एक को जैसा निर्देश दिया गया है। तो पहला है they will close all the shops, वे सभी दुकानों को क्या करेंगे, बंद कर देंगे। तो पैसिव वॉइस बनाना है तो हो जाएगा all the shops will be closed by them, all the shops पहले लिख देंगे सब्जेक्ट हो जाएगा, उसके बाद विल के साथ भी लगा देंगे, will be close का third form closed by them, all the shops, ठीक है, will be closed by they का देम हो जाएगा। अगला है poverty is really a curse, गरीबी वास्तव में क्या है, एक अभिशाप होती है। तो इसमें आपको एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बनाने का सबसे बेस्ट मेथड इसका है, आप इसमें एलास लगा दीजिए शुरुआत में, एलास अफसोस की बात है, poverty is really a curse, बस आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। इसका शुद्ध सेंटेंस ऐसे ही मिलता है बुक में, कुछ जगहों मिलता है, नहीं तो अगर आप ऐसे बना दिए होंगे, व्हाट से बना देंगे, व्हाट ए हाउस से, तो आप तब भी आपका गलत नहीं काटा जाएगा, एग्जाम में नंबर दे ही देगा। ऐसे कह देंगे व्हाट ए, एक नाते व्हाट के साथ ए लगता है, हाउ के साथ ए नहीं लगता, ए रहता तो what is, what a curse, what a curse, ठीक है, पॉवर्टी is, poverty is, really नहीं भी लिखेंगे, व्हाट के साथ रियली लिखने की जरूरत नहीं रहेगी, क्योंकि व्हाट या हाउ को वेरी या ग्रेट में बदल जाते हैं, यहाँ रियली करके इफेक्टिव बनाया गया है। तो व्हाट एकर्स पॉवर्टी इज अगर इस तरह से लिख दिए हैं तब भी चल जाएगा, या रियली लगा भी देंगे तब भी आप कुछ ना कुछ दो में एक नंबर तो पा ही जाएंगे, लेकिन एग्जैक्ट जो आंसर मैं बता दिया, एलास लगा दीजिए, उसके बाद जो है संबोधन का निशान यानी इंटरजेक्शन का निशान लगा दीजिए, फिर पूरा वाक्य वैसे लिख दीजिए, या व्हाट एकर्स पॉवर्टी इज लिखे हैं उसके बाद लास्ट में तब इंटरजेक्शन का निशान लगेगा। आगे देखते हैं हम, correct any one of the following sentences, किसी एक को करेक्ट करो। Please knock on the door, तो एक क्या हम सब बता दे रहे हैं, आपको एक ही करना था, अब आप सोच लीजिए कौन सा कहीं। नॉक के साथ ऑन नहीं लगता, हमेशा एट लगता है, नॉक एट मीन्स खटखटाना, दरवाजे पर पॉइंट ऑफ प्लेस बताया जाए इसलिए ऑन नहीं लगता, एट लगता। आगे है I am too happy to see you, तो अब यहाँ टू डबल ओ हटा के वेरी लगाना था, क्योंकि I am very happy to see you, मैं आपको देखकर बहुत खुश हूँ। आप क्योंकि नकारात्मक अर्थ देना होता तब टी डबल ओ का प्रयोग होता है, जैसे ठीक है इट इज़ टू हार्ड, जिसको हम पसंद ना करते हो लेकिन हम अच्छे सेंस में वेरी का प्रयोग करते हैं। I am very happy to see you, excellent में ऐसे वाक्य दिए गए हैं। अब यहाँ अगर, अ, वेरी न लिख के कुछ लोग अगर यस ओ लिख दिए होंगे, ठीक है, तो उनका भी सही मान लिया जाएगा। सो माने भी होता है I am so happy to see, मैं आपको देखकर बहुत खुश हूँ, क्योंकि आजकल सो का प्रयोग भी होता है, सो का प्रयोग बात पर जोर देने के लिए होता है, तो वेरी होगा करेक्ट आंसर, या सो जो लिख दिए उनको भी नंबर मिल जाएगा। Use any one of the following pairs of words in your own sentence to make the difference in their meaning clear. अब यहाँ बताए कैरियर, करियर और कैरियर, इन दोनों का क्या अर्थ होता है। करियर माने होता है देखिए प्रोफेशनल लाइफ होता है, व्यावसायिक जीवन, और दूसरा करियर माने ढोने वाला, इसके वाक्य आपको ठीक है आ, बता दिया जा रहा है। और पहले देख लेते हैं दोनों को, और ठीक है, और ओ ए आर और ओ आर ई दोनों और भी देख लेते हैं। तो देखिए और जो होता है चप्पू होता है, ठीक है, और चप्पू किसका मतलब होता है ओ ए आर, चप्पू, चप्पू या पतवार जिसको कहते हैं, ठीक है। और जो ओ, ठीक है, आर ई होता है, इस और माने होता है अयस्क। क्या होता है अयस्क? एक प्रकार की कच्ची धातु होती है, और इसका करियर माने जीवन होता है, अपना करियर बर्बाद कर रहे हो, प्रोफेशनल लाइफ बना, करियर माने होने वाला होता है, ठीक है। ये इसके मतलब कि मीनिंग होता है, इसका सेंटेंस हम बता दे रहे हैं। देखिए करियर का सेंटेंस मैं बता दे रहा हूँ। करियर के ऊपर आप सेंटेंस बना सकते हैं, my son's career is very bright, मेरे पुत्र का करियर बहुत जो है ब्राइट है, मतलब उज्जवल है, ठीक है। या he is making his career, ठीक है, बाय वर्किंग हार्ड वर्क, कठिन परिश्रम करके अपना करियर बनाना, कोई भी सेंटेंस बना सकते हो, ठीक है। और C A double R I E R, इसके ऊपर भी सेंटेंस बना सकते हो, ठीक है। तो बता दें कि He brought ten boxes on the carrier of his bicycle. वो अपने बाइसिकल के कैरियर पर जो है, कैरियर मतलब ढोने वाला, या ठीक है, उसको भी कैरियर कहते हैं, ले जाने वाला, ठीक है। तो अपनी साइकिल के कैरियर पर जो है टेन बॉक्स को जो है क्या किया, ले आया, टेन बॉक्सों को ले आया, इसको भी कह सकते हो, ठीक है, कैरियर माने ढोने वाला, ठीक। और इस तरह से आप साइकिल के कैरियर के ऊपर भी सेंटेंस बना सकते हो या फिर सामान ढोने वाले के, के हिसाब से बना सकते हो। जैसे आप ट्रक पे लिख रहा था गुड्स कैरियर, सामान वाहन, तो आप कह सकते हो कि ठीक है दिस इज गुड्स कैरियर या सामान्य वाहन है, सामान वाहन है मतलब सामान ढोने वाला वाहन है, इस तरह से आप कह सकते हो। दूसरा देखिए ओ ए आर और ओ आर ई, इसको, इसके ऊपर भी आप सेंटेंस आराम से बना सकते हो। उदाहरण बता दे रहे हैं कि जैसे the boatman was rowing boat with oar, ऐसे कर देते हैं, boatman was rowing, R O W I N G, rowing माने होता पार करना, नाव को पार करना, rowing boat B O A T with oar, मतलब नाविक जो है चप्पू से नाव को क्या कर रहा था, पार कर रहा था पतवार को चला के। ओ आर ई अयस्क होता है, इसका मतलब क्या है, India imported iron ore in a great quantity, Bharat अत्यधिक मात्रा में जो है लौह अयस्क का इम्पोर्टेड किया, मतलब आयात किया, ठीक है। इस तरह से कोई भी जो है सेंटेंस बना सकते हैं आपके ऊपर। चलिए अब ट्रांसलेशन देख लेते हैं हम। ट्रांसलेशन हम फटाफट इसका आंसर बोलते चले जा रहे हैं, आप लोग इसको लिख भी सकते हो, ठीक है। और देखते हैं, दो व्यक्ति साथ साथ यात्रा कर रहे थे, तो two men were travelling together. रास्ते में उन्हें एक सराय में ठहरने का अवसर मिला। रास्ते में ऑन द वे उन्हें एक सराय में ठहरने का अवसर मिला, मतलब they got chanced, got chanced वे अवसर पाए या उन्हें अवसर मिला। To stay in an inn, to stay माने ठहरने का, या ऑफ स्टेइंग भी कर सकते हो। इन एन इन, इन माने होता है सराय, ठीक है, या धर्मशाला जिसको कहते हैं, एन लगेगी इसके पहले। उनमें से एक को सराय के दरवाजे पर रुपयों की एक थैली मिली। उनमें से एक, एक मतलब वन ऑफ देम, सराय के दरवाजे पर रुपयों की एक थैली मिली, मतलब गाट ए, गाट मतलब पाया या, या फाउंड भी कह सकते हो, ठीक है। ए थैली का अंग्रेजी आप बैग कर दिए, बैग माने थैला या थैली दोनों होता है, ठीक है, बैग ऑफ रुपीज़, ठीक है। या बैग ना लिखे एक शब्द और है एस ए सी, सैक माने भी थैली होती है या कोष होता है, लेकिन एस ए सी के ना लिखना, वो सैक माने बोरा होता है, एस ए सी रहेगा। या फिर पाउच भी लिख सकते हैं, P O U C H, pouch माने भी होता है थैली, ठीक है। तो इस तरह से ये तीन अंग्रेजी हैं, आप फिलहाल चाहे जो यूज़ कर सकते हो, फिलहाल बैग ही यूज़ कर दो, कहते हैं कि पैसे का बैग, वही चीज़ बैग में रख काफ़ी रुपये है तो पाउच, ठीक है, बैग कर सकते हैं, छोट कम है तो पाउच कर सकते हैं, ठीक है, सैक भी कर सकते हैं ऐसे ऐसी, तो आपके ऊपर है जो भी लिखे होंगे आपका सही माना जाएगा। तो वन ऑफ देम गॉट या found a bag of rupees at the door of inn, at the door of inn माने सराय के दरवाजे पर। दूसरे व्यक्ति ने कहा, सेकंड मैन सेड या अनदर मैन सेड भी कह सकते हो, द सेकंड मैन सेड, इन रुपयों को बराबर बांट लें, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट दीज रुपीज, ठीक है, इक्वली, इक्वली माने बराबर ढंग से। तब पहले व्यक्ति ने कहा, then the first man said, थैली मुझे मिली है, मतलब I have found the bag, अतः इसमें तुम्हारा भाग बिल्कुल नहीं है। अतः मतलब सो कर दो, देयर फोर कर दो, हेंस कह सकते हो, जो भी लिखे हो आपका सही होगा, हेंस या सो या देयर फोर, इसमें तुम्हारा भाग बिल्कुल नहीं है। योर पार्ट, तुम्हारा भाग, is not in it at all, ठीक है, your, your part is not in it, तुम्हारा भाग इसमें नहीं, एट ऑल माने बिल्कुल भी। इस पर दोनों, ठीक है, हाँ, व्यक्तियों में झगड़ा आरंभ हो गया। इस पर मतलब एट दिस कॉमा, दोनों व्यक्तियों में झगड़ा आरंभ हो गया, मतलब, अ, दोनों व्यक्तियों में, मतलब कि बोथ ऑफ देम, वे दोनों या उन दोनों व्यक्तियों में, अ, क्वारल, क्वारल मतलब होता है झगड़ा, एरोज माने उत्पन्न हो जाना या आरंभ हो जाना, या स्टार्टेड लिख सकते हैं, क्वारल स्टार्टेड, ठीक है। या ऐसे भी अगर लिखे होंगे कि both of them began to quarrel, झगड़ा शुरू करने लगे, या स्टार्टेड क्वार-, स्टार्टेड क्वारलिंग, झगड़ा करने लगे, तब भी सही है, ठीक है। दोनों को लड़ता हुआ देखकर, सीइंग, ठीक है, लड़ता हुआ मतलब फाइटिंग कह दो या क्वारलिंग भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। सीइंग फाइटिंग टू बोथ, दोनों को लड़ता हुआ देखकर, कामा, पुलिस वहाँ आ गई, यहाँ कामा लगा देंगे पार्टिसिपल के बाद, पुलिस केम देयर, वहाँ आ गए और थैली वाले व्यक्ति को थाने लिवा ले गए। एंड टुक, टुक माने ले गई, एक का second form, took the man with bag माने थैली वाले व्यक्ति, कहाँ लिवा गए, टू द पुलिस स्टेशन, थाने, पुलिस स्टेशन माने होता थाना। जब तब उस व्यक्ति ने अपने साथी से जान, थाने चलने की प्रार्थना की। Then that man requested his friend कह दो या कंपेनियन कह दो, to go to the police station, ठीक है। Then that man requested his friends to go to police station. इस पर उसके मित्र ने कहा, एट दिस, इस पर हिज फ्रेंड सेड, कॉमा करिए, हिज फ्रेंड सेड, उसके मित्र ने कहा, यदि इस थैली में मेरा भाग नहीं है तो मैं थाने क्यों जाऊं। तो पहले इसको आप लिख सकते हो, ये इसको भी पहले लिख सकते हो, तो मैं थाने क्यों चलूँ, प्रश्नवाचक word, why should I go to the police station, मैं थाने क्यों चलूँ या मुझे थाने क्यों चलना चाहिए, इसका ये सेंस होगा। वाई शुड आई, मैं थाने क्यों चलूँ, why should I go to the police station, यदि इस थैले में मेरा भाग नहीं, if my part is not in this bag, if my part is not in this bag, अगर आप पहले लिख दिए होंगे if my part is not in this bag, तब कामा करके why should I go to the police station, तब तब भी आपका चल जाएगा। प्लस प्रश्नवाचक लगा देंगे।
इतना कहकर वह अपने नगर को चला गया, सेइंग इट, यह कहकर या इतना कहके, वह अपने नगर को चला गया, काम करके, he went away to his city, अपने नगर को चला गया। इस तरह से आप ट्रांसलेशन कर सकते हो। ट्रांसलेशन की बहुत सी वीडियो हम पहले भी बना चुके थे, आप प्रैक्टिस किए होंगे, बहुत सरल था तो आराम से कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत होगी तो आप पूछ सकते हैं। लिटरेचर पोर्शन है, आप इसको I hope कर ही लिए होंगे। तो what did Mister Hamel say about the language and its important, language की भाषा के बारे में, उसके महत्व के बारे में हेमल ने क्या कहा था, ठीक है, तो इसके बारे में लिखना था। खास बात यह है कि यही सेट, यही क्वेश्चन सेम टू सेम आपको 316 डबल ई में भी आया था, इसमें भी आया है, ठीक। और who was the rat trap seller, how did he make them, rat trap seller कौन था, वह कैसे उन्हें बनाता था। तो देखिए ये क्वेश्चन उसमें नहीं, उसमें नहीं आया था, तो इसमें अलग है। तो इस तरह से कहीं कहीं पेपर भी लीक हुआ होगा, अगर इस तरह से अगर कुछ क्वेश्चन फंसे होंगे तो इसमें से भी बच्चों को बेनिफिट मिल जाएगा। चलिए देखते हैं क्या होता है, इस पर क्या निर्णय लिया जाता है। What was the meaning of garbage, तो यहाँ पहले वाले में दो में से एक करना था, रैट ट्रैप सेलर कौन था, वह कैसे उन्हें बनाता था, तो इसके बारे में आपको सबको बताया गया, क्वेश्चन लिखा गया था, सब वही क्वेश्चन है, आराम से आप कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए what was the meaning of garbage for children, बच्चों के लिए गार्बेज का क्या मतलब है, ये सब what did they find in it, इसमें क्या पाते थे, ये कूड़ा करकट बेचने वाले के बारे में बताया गया था, गार्बेज का मतलब उनके लिए गोल्ड था, ठीक है, ये सब बताया गया था, धन था, उसमें क्या पाते थे, पैसे वगैरह भी पाते थे, ये सब क्वेश्चन आपको बताया गया। What did Douglas do inside the water to save his life, अपना जीवन बचाने के लिए पानी के अंदर डगलस ने क्या किया था, तो ये सब आपको बताया गया था, लिखवाया गया था, उसमें उनकी ट्रिक बताई गई थी किस तरह से वो योजना बनाए थे, फिर उछाल लगाएंगे, फिर ऊपर आएंगे। तो ये पहला क्वेश्चन आपको सातवां क्वेश्चन जो है आपका लिखना था, चालीस चालीस वर्ड में दो क्वेश्चन करना था, दोनों में ऑप्शन दिया था। अगला आठवां अस्सी वर्ड में लॉन्ग क्वेश्चन आपको लिखना था, तो पहला क्वेश्चन है how did Gandhi reach Champaran and what did he do, Gandhi Champaran कैसे पहुंचे थे और वह वहाँ क्या किए थे, तो ये सब क्वेश्चन आपको बताया गया था, वही सब आया। इसमें एक और क्वेश्चन है, दो में से एक ही करना था, तो आप describe Douglas struggle at the pool, what did he do to save his life. Douglas का जो है संघर्ष बताया जा रहा है कि तालाब में क्या जो है उसका वर्णन करो, उसने कैसे जीवन को बचाने के लिए कैसे क्या किया। में दो क्वेश्चन था, आपको एक ही करना था, चाहे जो आप कर सकते हैं। नौवां क्वेश्चन देखिए, read the following text carefully, answer the questions that follow. Aunt Jennifer's tigers देखिए सेम टू सेम आपको डबल ई वाले सेट में भी आया था, ठीक है, इसमें भी आया है। चलिए देख लेते हैं। How do Jen Jen Jennifer's tigers behave, Jennifer के टाइगर कैसे व्यवहार करते थे। इसके पहले वाले में पाठ करना, कविता का नाम और राइटर का नाम पूछा था, कवित्री का, लेकिन इसमें थोड़ा क्वेश्चन अलग है तो कोई बात नहीं है, उसी से रिलेटेड सब है।
How do Jennifer's tigers behave, Jennifer के टाइगर कैसे बिहेव करते हैं, तो इसके बारे में आपको लिखना था। तो इसका पहला question, how do Jennifer's tigers behave, Jennifer के टाइगर कैसे व्यवहार करते हैं। तो आप देखिए इसको पढ़ प्रश्न पढ़िए, इसी में से आपको बना के लिखना है। Aunt Jennifer's tigers prance across screen, पर्दे पर एक तरफ से दूसरे ओर उछल रहे हैं, ठीक है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। और, और देखिए पूरा पहले आंसर प्रश्न मतलब पैराग्राफ पढ़ बताई दे रहे हैं। पर्दे पर जो है दूसरे उधर bright topaz denizens of a world of green, चमकीले पुखराज हैं, ये निवासी हैं वर्ल्ड ऑफ ग्रीन, हरे भरे संसार के, यानी कि चमकीला पुखराज के टाइगर, क्या है टाइगर इनका जो है जंगल, हरा भरा संस-, जंग, संसार मतलब जंगल, जंगल का निरा-, निवासी हैं ये tiger. They do not fear the man beneath the tree, वे पेड़ के नीचे वाले व्यक्तियों से डरते नहीं हैं। They pace in sleek chivalric certainty, जो बहादुरीपूर्ण निश्चितता के साथ जो है घात लगाए हुए जो है पेस मैंने उछलते रहते हैं। तो आपका इसका आंसर जो है यहाँ से बताना है, प्रांस कर रहे हैं, ठीक है, और वे जो है पेश करते हैं, उछलते रहते हैं बहादुरीपूर्ण निश्चितता से, इसी यही आपको लिख देना है। ये आंट जेनिफर्स टाइगर्स, ठीक है, प्रांस अक्रॉस ए स्क्रीन, ठीक है, क्रॉस स्क्रीन पर जो प्रांस उछल कूद कर रहे हैं, ठीक है, और आप इसको भी लिख सकते हैं, they pace in sleek chivalric certainty, इस दोनों बातों को आप लिख सकते हैं। Why do the tigers not fear man beneath the tree, पेड़ के नीचे वाले व्यक्तियों से टाइगर क्यों नहीं, अ, डरते हैं, चलिए देखते हैं। और देखिए एक बात ये और भी है, पीस वा, पेस वाला जो है यहाँ नीचे भी एक क्वेश्चन दिया गया, how do the tigers pace, तो ये नीचे वाला इसमें भी लिखना होगा, तो ये उप-, इसलिए आप ये दूसरी बात इसमें पहले नहीं भी लिखेंगे तब भी चल जाएगा। तो मेन आंसर है यही है कि जो है टाइगर्स प्राउंस अक्रॉस ए स्क्रीन, यही मतलब उनका व्यवहार है, तो इतना भी लिख देंगे चल जाएगा। दूसरा question, why do tigers not fear the man beneath the tree, पेड़ के नीचे रहने वाले लोगों से टाइगर्स क्यों नहीं डरते हैं, चलिए इसको बता दें। आंसर आप आराम से लिख सकते हैं कि बता दीजिए कि, अ, the tigers do not fear the man beneath the tree, पेड़ के नीचे वाले व्यक्तियों से नहीं डरते हैं, because कर देना क्योंकि they would not be afraid of the, ठीक है, because बता देना कि दे आर नॉट रियल, क्योंकि वे रियल नहीं है, वास्तविक नहीं है, तो जब वास्तविक हैं तब डरेंगे ना, जब नकली हैं तो उनको कोई मार नहीं पाएगा, जैसे हैं वैसे ही, because they are not real कर देना, ठीक है। अ, बस ये इसका मेन आंसर है। बताना चाहो थोड़ा सा और बता सकते हो, इफ दे वर रियल, यदि वह रियल होते they would not be afraid of the man, तो भी उस व्यक्तियों से, अ, नहीं डरते, अ, बिकॉज दे, ठीक है, देमसेल्फ आर फेरोसियस, क्योंकि वे स्वयं बहुत क्या होते हैं, फेरोशियस माने खूंखार होते हैं। F E R O C I O S, इस तरह से आप लिख सकते हैं। Because they are not real, if they were real they would not be afraid of the man, because they themselves are ferocious. क्योंकि वे वास्तविक नहीं है, अगर वे वास्तविक होते भी तो भी वह लोगों से नहीं डरते, क्योंकि वे खूंखार खुद होते हैं। ये बातें आपको लिखना। How do the tigers pace, tigers कैसे जो है पेस मतलब गति कर रहे हैं, उछल रहे हैं, इसके बारे में आपको लिखना है। तो इसके बारे में आपको लिख देना कि, अ, the tigers pace in sleek chivalric certainty, last वाली लाइन लिख देना। द टाइगर्स देखिए कैसे गति कर रहे हैं, तो ये, ये लास्ट बता, pace in sleek chivalric certainty, यही इसका आपका आंसर है। टाइगर्स यहाँ से लेना था, पेस से लेके यहाँ से जोड़ देना था, चाहे यहाँ पेस लिखने के बाद यहाँ से जोड़ो, बात एक ही हो। तो लास्ट का लास्ट लाइन होगा, ठीक है, पहले का पहली लाइन, ठीक है, और दूसरे का तो बता ही दिए। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखते हैं दसवां है सेंट्रल आइडिया लिखना, thing of beauty, keeping quiet, my mother at six, यही सेट डबल ई में भी आया था, ई, ठीक है, तीन सौ सोलह, दोनों same to same most important है, सभी हम, अ, बताए थे सेंट्रल आइडिया मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये भी बताए थे कि आप एक ही तैयार करना चाहते हो तो आप थिंग ऑफ ब्यूटी तैयार कर लो, क्योंकि हंड्रेड परसेंट इसकी संभावना पहले से बता दी आएगी। Keeping quiet, my mother at sixty six, तभी बताया था, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। My mother at sixty six, thing of beauty हम बताए थे केवल एक को तैयार कर लो, या तो सिक्सटी सिक्स दो ही तैयार करना चाहो दो तैयार करो, बाकी कीपिंग क्वाइट भी तैयार कर सकते हो। तो सब आ गए हैं, अच्छी बात है, सबको आई होप तैयार भी रहा होगा। Answer the following question in about forty words, चालीस वर्ड में लिखना है। Who was हेना, हेना कौन थी, how did she meet Sadao, Sadao से वो कैसे मिली थी। तो ये क्वेश्चन है। तो who was Tiger King and how was he named so, Tiger King कौन था और उसका ऐसा नाम क्यों पड़ा। तो ठीक है, तो टाइगर को बहुत मारता था। तो ये सब बातें आपको बताया गया है, आप दो में से एक ही लिखना, आप लिख लिए होंगे। काफ़ी क्वेश्चन मैच भी कर रहे हैं double S. What did Sam write in letter to Charlie, Charlie के लिए अपने पत्र में सैम ने क्या लिखा, तो ये भी आपको बताया गया था, आया भी है डबल ई वाले में भी आ गया, आ गया है ये, ठीक है, तो उसमें भी आया था, क-, क्या लिखा था, तो दोनों में आपको मिल रहा है। How did the author reach Antarctica, Antarctica लेखक कैसे पहुंचा, ठीक है, तो ये सब भी आपको जो है पढ़े हैं, बताया गया है कैसे कैसे पहुंचे थे वो, इसको कर लिए होंगे क्वेश्चन। अब चलिए बारहवां देख लेते हैं। हाँ, अस्सी वर्ड में लिखना है आपको, जो है एक ही क्वेश्चन करना है इसमें से, ठीक, और इसके पहले वाले में आप दोनों में ऑप्शन ही दिए थे। तो what was the students on ice programme, what was its aim, students on ice programme क्या था, इसका क्या उद्देश्य था, इसके बारे में लिखना है। What was the third level, third level क्या था, how was it describe by psychiatrist Sam, Sam के द्वारा इसका वर्णन कैसे किया गया, ठीक है। तो इसके, इससे रिलेटेड क्वेश्चन डबल ई वाले में भी आया था कि मतलब साइकियाट्रिस्ट कौन था, वो इसके बारे में थर्ड लेवल के बारे में क्या था। तो ये सब क्वेश्चन एकदम सिंपल ही हैं, आप पढ़े होंगे, पार्ट की समरी भी जानते हो तो आप आराम से लिख लिए होंगे आई होप। तो इस तरह से आज की वीडियो में इतना ही है। आगे आपको और भी प्रिपरेशन करने के लिए आगे बीए अगर आप इंग्लिश से लेना चाहते हैं तो उसके लिए वीडियो आपको इस चैनल पे मिलेगी, आगे फिर बनाई जाएगी। कोई भी एसएससी वगैरह की तैयारी करना चाहते हो तो आप तमाम सारी वीडियोज आपको इस चैनल पे मिल जाएगी, आप चाहे स्कूल की या कंपटीशन की, जिस तरह की वीडियो आपको चाहिए आप कमेंट करके बता सकते हैं, वीडियो आपको मिल जाएगी। जैसे ही मैं टाइम मिलता है मैं बना दूंगा। तो इसलिए वीडियो को इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी आप कर दीजिए ताकि आपके और भी स्टूडेंट्स, विद्यार्थी लोग, आपके साथी लोग समझ सकें, आपको ना मिला सकें कितने नंबर आए हैं, जो ग्यारह में है वो बारह के लिए पढ़ सकें। High school, inter, B A, B A, S S C, किसी भी तैयारी करने के लिए TET, super TET, T G T, P G T तक लेवल तक की भी आप तैयारी करना चाहते हैं, कोई भी इंग्लिश से रिलेटेड, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।